मुम्रा के मित्तल ग्राउंड एमेमोली जाने वाले रास्ते पर युवक के गले में मांजा फसा जैसे तैसे कर युवक ने बचाई अपनी जान मितल ग्राउंट से जाने वाले रास्ते पर बड़ी संख्या में बच्चे आपको पतंग उडाते हुए यहाँ पर नजर आएंगे मगर अब ये खत्रे की घंटी बनता जा रहा है दो दिन में दो लोग मांजे में फस गए शैलेस नगर के मोशीन कल बाइक से जा रहे थे और तभी उनके चेहरे से मांजा टच हो गया हलका सा चेहरे पर निशान भी पढ़ गया है वही शंकर मंदिर के पास रहने वाले केतन के गले में भी आज मांजा फस गया मगर पीछे बाइक पर बैठे उनके एक दोस्त ने फोरण जैसे तैसे करके मांजा छुड़ा दिया हलाकि केतन को कुछ नहीं हुआ है मगर ये दो घटनाए एक बड़ी घटना के तरफ इशारा जरूर कर रही है अगर आने वाले समय में यहां बच्चों को पतंग उड़ाने से रोका नहीं गया तो किसी की जान भी मांजे की वज़ा से जा सकती है मित्तल ग्राउंड के पास जो पतंग का मांजा आपके गले में फसा था कितने वज़े हुआ था यह कैसे हुआ और कहा जा रहे थे आप मैं मित्तल ग्राउंड से जा रहा था शाम को साड़े पास बज़े के वक्त मैं उदर से जा रहा था तो गले में मेरा पतंग का मांजा पसा तो मेरा दोस्त पीचे था उसने मुझे संबाद दिया आगे चलके अब ही मेरा गलाब अचा है आगे किसी और कवी साथ भी हो सकती है यह दूर गटिया कैसा पुलिस को इस पर रोक लगाना चाहिए ताकि वहाँ बच्चे जो है इस तरह के पतंग ना उड़ा है यह वह आप